Good morning, welcome to our Intellectual Quality a learning platform. तो हम अपने Daily Current Affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं, उससे पहले कुछ मोटिवेशनल कोट्स के बारे में जानेंगे। वक्त का काम तो गुजरना है, अच्छा है तो शुक्र करो, बुरा है तो सब्र करो। तो इसलिए अगर आपका बुरा वक्त आता है तो सब्र करिए और अच्छा वक्त आता है तो शुक्र मनाइए और निरंतर प्रयास करते रहिए। ये वक्त भी आपका एक दिन अवश्य आएगा जब आपको सफलता मिलेगी। तो इसी के साथ हम अपने Daily Current Affairs सीरीज की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइएगा, यहाँ पे आपको सारे पीडीएफ प्रोवाइड होंगे हमारे यूट्यूब सेशंस के। तो चलिए 2 मार्च 2024 के सारे Current Affairs को हम डिटेल में कवर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर 1, हाल ही में वैश्विक जैन शांति दूत से किसे सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर होगा आचार्य लोकेश मुनि। आचार्य लोकेश मुनि जी को सम्मानित किया गया है for the global Jain peace ambassador के रूप में। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने आचार्य लोकेश मुनि को वैश्विक जन शांति दूत की प्रतिष्ठित उपाधि से सम्मानित किया। कर्नाटक के हुबली वरूर में जैन तीर्थ स्थल नवग्रह तीर्थ क्षेत्र द्वारा आयोजित एक समारोह में उन्हें सम्मानित किया गया। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर कौन है, तो एस जयशंकर जी है, जिन्होंने हाल ही में आचार्य लोकेश मुनि जी को वैश्विक जैन शांति दूत के प्रतिष्ठित उपाधि से सम्मानित किया। तो ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो कर्नाटका के हुबली वरूर में जैन तीर्थ स्थल नवग्रह तीर्थ क्षेत्र द्वारा ये एक आयोजित समारोह के दौरान हमारे फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर जी के द्वारा आचार्य लोकेश मुनि को सम्मानित किया गया वैश्विक जैन शांति दूत से। इसी के साथ अहिंसा विश्व भारती एवं विश्व शांति केंद्र के संस्थापक आचार्य डॉक्टर लोकेश मुनि एक बहुमुखी प्रतिभा के धनी हैं, जो पूरे भारत में 20,000 किलोमीटर की यात्रा करके सामाजिक बुराइयों के खिलाफ जागरूकता बढ़ाने में सक्रिय रूप से शामिल रहे। तो ये था पॉइंट्स आचार्य डॉक्टर लोकेश मुनि जी के बारे में, जो एक संस्थापक है अहिंसा विश्व भारती और वर्ल्ड पीस सेंटर के, जिन्होंने हाल ही में 20,000 किलोमीटर पूरे भारत में कवर किया और रेजिंग किया, उजागर किए सामाजिक बुराइयों के खिलाफ जागरूकता को बढ़ाने के लिए सक्रिय रूप से काम किए। तो इन्हीं के साथ हाल ही में एस जयशंकर जी के द्वारा ग्लोबल जैन पीस से सम्मानित किया गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 की ओर, हाल ही में आरबीआई ने किसे पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में अंतिम मंजूरी दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा अमेजन पे। तो अमेजन पे को हाल ही में दिया गया आरबीआई के द्वारा approval as a payment aggregator के रूप में। तो ये पॉइंट्स को आपको याद रखना होगा कि अमेजन पे को हाल ही में आरबीआई के द्वारा अप्रूवल दिया गया है एज अ पेमेंट एग्रीगेटर के रूप में। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में।
अमेजन इंडिया की फिनटेक शाखा अमेजन पे को भारतीय रिजर्व बैंक से भुगतान एग्रीगेटर लाइसेंस प्राप्त हुआ, जो देश में अधिकृत संगठनों के चुनिंदा समूह में शामिल हो गया है। इसी के साथ अनुमोदन अमेजन पे के अपने वितरण चैनलों को मजबूत करने, सुरक्षित, सुविधाजनक और पुरस्कृत डिजिटल भुगतान अनुभवों को डिलीवरी की सुविधा प्रदान करने की अनुमति देता है। इसी के साथ अमेजन पे के अलावा डेसेंट्रो, जसपे, जोहो को भी इस महीने आरबीआई द्वारा पेमेंट एग्रीगेटर लाइसेंस के लिए अंतिम मंजूरी दे दी गई है। तो आपको ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि अमेजन पे के अलावा डेसेंट्रो, जसपे और जोहो हाल ही में आरबीआई के द्वारा फाइनल अप्रूवल मिल गया है फॉर पेमेंट एग्रीगेटर के लिए। तो एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चंस बनेंगे तो आपको आंसर देना होगा। तो इसी के साथ चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। भारत में तेंदुआ की स्थिति पर रिपोर्ट के अनुसार तेंदुआओं की सबसे अधिक संख्या कहाँ दर्ज की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में देखा गया according to the report of the status of leopard in India के अकॉर्डिंग सबसे ज्यादा नंबर ऑफ लेपर्ड्स कहाँ पाए गए हैं? तो मध्य प्रदेश में देखा गया है, जो लगभग आपको इमेज में दिख रहा है 60% राइज हुआ है लेपर्ड के पॉपुलेशन हमारे भारत में। इसी के दौरान अब इंडिया में टोटल लेपर्ड्स की जनसंख्या कितनी हो गई है? तो बारह हजार आठ सौ बावन लेपर्ड्स हमारे इंडिया में पाए जाते हैं। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री श्री भूपेंद्र यादव जी ने 29 फरवरी 2024 को नई दिल्ली में भारत में तेंदुओं की स्थिति पर रिपोर्ट जारी की और इसी के साथ भारत में तेंदुओं की आबादी 13,874 जो किस रेंज में है, 12,616 से लेकर 15,132 तक होने का अनुमान लगाया है, जो 2018 में 12,852 थी। अब पूरे भारत में 2018 और 2022 के बीच प्रति वर्ष एक दशमलव जीरो आठ प्रतिशत बढ़ने का अनुमान लगाया गया। देश में तेंदुओं की सबसे बड़ी आबादी कहाँ पाई गई? तो मध्य प्रदेश में देखा गया कि हमारे इंडिया के मध्य प्रदेश स्टेट में सबसे ज़्यादा लार्जेस्ट पॉपुलेशन ऑफ लेपर्ड को पाया गया। तो इसी के दौरान आपको ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि श्री भूपेंद्र यादव किस मंत्रालय से बिलोंग करते हैं? तो union minister for environment, forest और क्लाइमेट चेंज से ये बिलोंग करते हैं, जिन्होंने हाल ही में एक रिपोर्ट को जारी की गई है। उस रिपोर्ट का नाम है क्या है? Status of leopard in India, जो नई दिल्ली में प्रकाशित की गई। इसी के साथ ये अनुमान लगाया गया कि लेपर्ड पॉपुलेशन हमारे इंडिया में कितना है, तो तेरह हजार आठ सौ चौहत्तर है। तो ये पॉइंट्स को याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। हाल ही में किसने डेंगू के व्यापक प्रसार के कारण स्वास्थ्य आपातकाल घोषित किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा पेरू। पेरू कंट्री बना है जिन्होंने हाल ही में डिक्लेयर किया है हेल्थ इमरजेंसी। तो किस वजह से? तो wide spread for dengue, dengue का ज़्यादा प्रचलन होने के वजह से, ज़्यादा प्रसार बढ़ने के वजह से पेरू कंट्री के द्वारा हेल्थ इमरजेंसी को डिक्लेयर किया गया है। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। पेरू ने पूरे देश में डेंगू बुखार के बढ़ते मामलों के जवाब में स्वास्थ्य आपातकाल की घोषणा की और स्वास्थ्य मंत्री सीजर वास्कोज ने घोषणा की कि 2024 के पहले आठ हफ्तों के भीतर डेंगू के इकतीस हजार से अधिक मामले सामने आए, जिसके परिणामस्वरूप 32 मौतें हुई और आपातकालीन की घोषणा पेरू के 25 क्षेत्रों में से 20 को कवर करेगी। तो ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि हाल ही में 2024 में अगर क्वेश्चंस आता है कि कौन सा कंट्री है जिन्होंने हेल्थ इमरजेंसी 2024 में लगाई थी, तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा पेरू। पेरू ने हाल ही में डिक्लेयर किया है एज अ हेल्थ इमरजेंसी के रूप में। तो किस कारण से अगर कॉजेज पूछेगा तो increasing case of dengue. El Nino मौसम घटना के कारण पेरू 2023 से उच्च तापमान और भारी वर्षा का सामना कर रहा है और अल नीनो के कारण पेरू के तट पर समुद्र के गर्म होने से डेंगू बुखार फैलने वाले मच्छरों की आबादी का फैलने में मदद मिली और इसी के वजह से यह कंट्री में डेंगू की मात्रा ज़्यादा देखी गई है, जिससे डेंगू ज़्यादा फैल रहा है और इकतीस हज़ार केसेस देखे गए हैं लगभग आठ हफ्तों में और इसी के दौरान वहाँ पे बत्तीस लोगों की मौत हो चुकी। तो हेल्थ इमरजेंसी को डिक्लेयर करने वाला कंट्री कौन बना है? तो पेरू बना है, जो 2024 में हेल्थ इमरजेंसी को डिक्लेयर किया। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इसी का डेंगू वैक्सीन के बारे में कि किस तरीके से डेंगू वैक्सीन का डेवलपमेंट हुआ हमारे इंडिया में या अदर कंट्री में। तो 2019 की बात है जब dengue vaccine C Y D T D V या डेंगवैक्सिया को अमेरिकी खाद्य एवं औषधि प्रशासन द्वारा अनुमोदित किया गया था, जो अमेरिका में नियामक अनुमोदन प्राप्त करने वाला पहला डेंगू वैक्सीन था। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखना होगा कि पहला डेंगू वैक्सीन कौन सा था। तो 2019 में डेंगू वैक्सीन जिसका नाम रखा गया था C Y D T D V, किसके द्वारा डेवलप किया गया था? तो अमेरिकी के खाद्य और औषधि प्रशासन द्वारा इसे डेवलप करने वाला पहला वैक्सीन 2019 में डेवलप किया गया था। इसी के साथ डेंगवाक्सिया मूल रूप से एक जीवित और क्षीण डेंगू वायरस है जिसकी खुराक 9 से 16 वर्ष के आयु वर्ग के लोगों को दी जाती है। इसी के साथ हमारे भारत के द्वारा क्या कदम उठाया गया? तो भारत के राष्ट्रीय जैविक विज्ञान केंद्र के शोधकर्ताओं ने भारत, अफ्रीका और अमेरिका के नौ अन्य संस्थानों के सहयोग से डेंगू बुखार के लिए भारत का पहला और एकमात्र डीएनए टीका विकसित किया है। तो ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि डेंगू वैक्सीन किससे रिलेटेड है और कब इसका वैक्सीन लाया गया था 2019 में। तो चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। हाल ही में वर्ष 2023 में विश्व की सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा।
क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर, हाल ही में वर्ष 2023 में विश्व की सबसे कम प्रजनन दर कहाँ दर्ज की गई है? तो राइट आंसर है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया में दर्ज की गई है वर्ल्ड का लोएस्ट फर्टिलिटी रेट जो रिकॉर्ड हुआ है 2023 में। जिस तरीके से हमारे इमेज में दर्ज हो रही है कि वर्ल्ड का लोएस्ट फर्टिलिटी रेट कहाँ पे देखा गया है, साउथ कोरिया में, जो 2023 का रिपोर्ट जारी किया है। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। सांख्यिकी कोरिया के आंकड़ों से पता चलता है कि दक्षिण कोरिया महिला के प्रजनन जीवन के दौरान अपेक्षित शिशुओं की औसत संख्या 2022 में 0.78 से गिरकर 2023 में 0.72 के रिकॉर्ड निचले स्तर पर आ गई है। इसी के साथ दक्षिण कोरिया में चौथी बार गिरावट को दर्ज की गई है, जो राजस्थान राजधानी सियोल, जहां आवास की लागत देश में सबसे अधिक लोग रहते हैं, वहां पिछले साल प्रजनन दर सबसे कम 0.55 थी और यह दर जनसंख्या स्थिरता के लिए आवश्यक प्रति महिला 2.1 बच्चों के प्रतिस्थापन स्तर से काफी नीचे है। तो सबसे कम फर्टिलिटी रेट कहाँ देखा गया है? तो साउथ कोरिया में देखा गया है। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। तो चलते हैं इसी के साथ क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। हाल ही में ब्रिटेन में किंग चार्ल्स तृतीय से नाइटहुड प्राप्त करने वाला पहला भारतीय कौन बना है? तो राइट आंसर का सुनील भारती मित्तल। सुनील भारती मित्तल जी फर्स्ट इंडियन बने हैं जिन्होंने रिसीव किया है knighthood from king Charles three के द्वारा, जो हमारे ब्रिटेन के ब्रिटेन के राजा किंग चार्ल्स तृतीय के द्वारा हमारे पहले इंडियन सुनील भारती मित्तल जी रिसीव किए हैं नाइटहुड। तो जानते हैं कि आखिर क्या है। भारती एंटरप्राइजेस के संस्थापक और अध्यक्ष भारती मित्तल ब्रिटेन के राजा चार्ल्स तृतीय द्वारा knight commander of the most excellent order of the British Empire की नाइटहुड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय नागरिक बन गए हैं। इसी के साथ मानद केबीई के पिछले भारतीय प्राप्तकर्ताओं में रतन टाटा 2009 में, रविशंकर 2001 में और जमशेद ईरानी उन्नीस में शामिल है, जिन्हें दिवंगत महारानी एलिजाबेथ द्वितीय द्वारा सम्मानित किया गया था। लेकिन किंग चार्ल्स तृतीय और ब्रिटेन के द्वारा पहले इंडियन कौन है जिन्हों जिन्हें नाइटहुड की सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो वो हमारे भारती मित्तल जी है, इनको सम्मानित किया गया। जबकि क्वीन एलिजाबेथ द्वितीय के द्वारा रतन टाटा जी को, रविशंकर जी को, जमशेद ईरानी जी को सम्मानित किया गया था। सुनील ने वन वेब के पुनरुद्धार को सफलतापूर्वक नेतृत्व किया और वैश्विक स्तर पर सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सेवाएं प्रदान करने के लिए यूके सरकार और अन्य रणनीतिक निवेशकों के साथ एक संघ का नेतृत्व भी किए। तो इसी के साथ हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर।
हाल ही में किस राज्य में स्थित कुलशेखरपट्टनम में इसरो के दूसरे स्पेस पोर्ट्स की आधारशिला रखी गई है? तो राइट आंसर होगा तमिलनाडु। तमिलनाडु में फाउंडेशन स्टोन रखा गया है, इसरो का सेकेंड स्पेस पोर्ट बनाया जा रहा है, जिसका कहाँ पे शिलान्यास होगा? तो कुलाशेख कुलाशेखरपट्टनम में, जो तमिलनाडु में बिलोंग करता है। चलते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने 28 फरवरी 2024 को तमिलनाडु के थूथुकुडी जिले में एक तटीय गांव कुलशेखरपट्टनम में भारत के दूसरे अंतरिक्ष बंदरगाह की आधारशिला रखी। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखना होगा कि इसरो के सेकंड फाउंडेशन स्टोन जो सेकंड स्पेस पोर्ट है, कहाँ पे इसका शिलान्यास किया गया? तो तमिलनाडु के कुलाशेखरपट्टनम में इसका शिलान्यास 28 फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा रखा गया। इसी के साथ कुलशेखरपट्टनम का चयन रणनीतिक लाभ प्रदान करता है, विशेष रूप से सीधे दक्षिण की ओर लॉन्च प्रक्षेप प्रक्षेप वक्र के साथ छोटे लॉन्च वाहनों के लिए पेलोड क्षमता को बढ़ाने में सहयोग करेगी। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। क्वेश्चन नंबर एट की ओर, हाल ही में भारत की जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश कौन सा बना है? तो राइट आंसर होगा मॉरिशस। मॉरिशस कंट्री बनी है पहली कंट्री जिन्होंने ज्वाइन करेगी इंडिया की जन औषधि इनिशिएटिव पहल का। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स के बारे में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद कुमार जुगन्नाथ ने 29 फरवरी 2024 को अगालीगा द्वीप में विकास परियोजना का उद्घाटन किया। दोनों नेताओं ने मॉरिशस द्वीप पर छह सामुदायिक विकास परियोजना के साथ साथ नई हवाई पट्टी और सेंट जेम्स जेट्टी का वस्तुतः उद्घाटन भी किया। इसके अलावा मालदीव ने जन औषधि पहल में शामिल होने की घोषणा की और मॉरिशस जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश होगा। यह भारत के फार्मास्यूटिकल्स और मेडिकल डिवाइसेस ब्यूरो से लगभग अढ़ाई सौ उच्च गुणवत्ता वाले जेनरिक दवाओं तक पहुंच प्रदान करेगा। तो हमारा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये पॉइंट्स को याद रखना होगा कि मॉरिशस पहला कंट्री बना है मालदीव। देखिए इसके अलावा मालदीव ने जन औषधि पहल में शामिल होने की घोषणा भी की और मॉरिशस बना है जन औषधि पहल में शामिल होने वाला पहला देश। अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो फर्स्ट कंट्री कौन बना है जिन्होंने जन औषधि पहल में शामिल होने की बात की है, तो वो हमारा राइट आंसर है मॉरिशस। मॉरिशस कंट्री बनी है जिन्होंने हाल ही में हमारे जन औषधि को एडॉप्ट किया जाएगा और हमारे जेनरिक मेडिसिन को बढ़ाने में मदद की जाएगी। तो चलते हैं रिवीजन बैच की ओर। एक मार्च 2024 के सारे Current Affairs को रिवीजन मोड में कवर होगा। क्वेश्चन नंबर वन, वैश्विक बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत का कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो फोर्टी सेकेंड। क्वेश्चन नंबर टू, हाल ही में नई दिल्ली में आयोजित एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियन 2024 में सर्वाधिक पदक मलेशिया के द्वारा जीता गया। क्वेश्चन नंबर थ्री, हाल ही में पशु कल्याण के लिए राष्ट्रीय पहल Vantara Reliance group of companies के द्वारा शुरू की गई। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में जगन्नाथ दीघी वाटर फ्रंट डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का उद्घाटन त्रिपुरा राज्य में किया गया। Question number five, John Nicol जिन्होंने हाल ही में 33 गेंदों में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे तेज शतक बनाया, वो नामीबिया देश से संबंधित रखता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हर वर्ष राष्ट्रीय विज्ञान दिवस हम लोग 28 फरवरी को सेलिब्रेट करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में देश के लोकपाल पद पर अजय मणिक राव को नियुक्त किया गया। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में वित्त मंत्रालय द्वारा अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों के लिए नामित भारतीय वाहक के रूप में अकाशा एयर को नियुक्त किया गया है। तो चलते हैं आज का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है? The Kachin hills make a boundary between India and which of the following neighbours. Kachin पहाड़ियां भारत और निम्नलिखित में से किस पड़ोसी के बीच सीमा बनाती है? Option A Bhutan, option B Myanmar, option C Nepal, option D China. तो आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much guys. Video को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि और भी कंटेंट आपके पास पहुँच जाए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।